गुड मोर्निंग बद्जो लास्ट टाइम हमने डिसकस किया कि मार्किंग स्कीम फिलिक्स की कैसी होती है कि इतने नंबर का फिपर आता है उसी के साथ आज हम स्टार्ट करते हैं हमारी जो यूनिट परस्ट है यूनिट परस्ट पीजिकल वर्ल्ड एंड मेजर्मेंट इसके अंदर फिजिकल वर्ल एंड मेजर्मेंट के अंदर सबसे पहले हम देखें तो फिजिक्स को रिलेट करने के लिए सबसे पहले जो अमारा आपता है वो कि वह साइंस क्या होता है अभी तक 10 तक आप पढ़ते आये होंगे कि सारी जिजिए क्या है फिजिक्स हो हो गैस्ट्री हो बायो हो इसमें कंबाइन होती है एक ही साइंस के अंदर कि इसमें क्या हो जाती है हिमारी सारी डिवाइट हो जाती है पार्ट होज्ञाती है कि अगर हम देखें कि वही इसको होता है हुश के अगर हम बचार है सभी के सबसे पहले अगर जर्नली सभी को कंप्रियूड करें देखें कि विए वट इस साइंस तो साइंस अगर हम देखें यहां से तो साइंस दर नोलेज विच एक्सपरिमेंटली किसी भी चीज़ को एक्सपरिमेंटली किसी भी चीज़ को ऑप्सपरिमेंट करके क्या करें इसके दोवारा एक्सपरिमेंट के दाओ ठीक है वो उसको क्या करें कि सिस्टेमेटिकली वे के अंदर क्या करते रहें जैसे कोई वी चीज अगर हम देखें सबसे अच्छा एक्जामपल है हमारा कि नेचर के अंदर वही दिन और रात कैसे हो रहे हैं इसके लिए जो है एक्सिस पर रिवोल कर रही है और अराउंड़ा संग रिवोल कर रही है ठीक है तो किछी भी चीज़ के कंसेप्ट को क्या करें अच्छे से एक्सपरिमेंट और और उब्जर्वे अवर्ध आइनस्टीन की कि जिसको हम मानते हैं कि वही क्या है ठाषे2 ऐक परकार से फादर ओफ रिजिक्स हो सकते हैं अवर्ध आइनस्टीन को कि उसके अकोडिशन आगर हम प्गया है इसका क्या विचाट पा तो इसने बताया कि साइंस कि है कि क्योंफ क्लेक्शन है इसका नोगेज़ का क्लेक्शन नहीं है साइन्स कि है कि क्या है कि हम देखें किछी चीजा को आधाव करें ऐसा कि नहीं कि कुई भी कोई नेचुरल इह शिर कि फिजिक्स क्या होती है तो ठाजिक्स और अगर आपके साइंस के दो दो पार्ट रखते हैं एक फिजिकल साइंस और एक दूसरा दो पार्ट होता है वो होता है बायोलोजिकल साइंस तो इसके अंदर क्या है फिजिकल साइंस में अगर हम देखें तो फिजिकल साइंस में क्या क्या स्टड़ी करते हैं कि वहीं जैसे हमारा सबसे पहले तो फिजिक्स है यह किसमें आता है फिजिकल साइंस में आता है उसके बाद कैमेस्टी है वह भी किसमें आता है फिजिकल साइंस में आता है और मैफमेटिक जो है यह भी किसमें आता है फिजिकल साइंस में आता है तो इनके अंदर क्या है दो टाइप जिसके अंदर क्या करें हम कि which non-living things जितने भी हमारे पास क्या है non-living things है उनकी जो भी studying की जाए science में those science which tells about the non-living things that science is known as physical science जितने भी हमारी living things है उनके बारे में जो हमें बताए वो क्या होता है biological science तो physical science का ही एक पार्ट है हमारा क्या है physics तो अब हम आते हैं कि what is physics या define physics physics होती क्या है तो physics is study of nature and natural phenomena what is nature and what is the phenomena या what is the concept of nature तो at first भी देखे हम surrounding के अंदर की क्या है सबसे पहले नेचर में physics के अंदर की सबसे जो example है कि वही सर्दी क्यों हो रही है गर्मी क्यों हो रही है हमारे घरों में देखें fan किसकी वज़े से चल रहा है light किसकी वज़े से जब रही है कावी सारे example के हमारे surrounding में देखें हो सारे क्या है physics से related हैं तो जितने भी concept है जितने भी लाजने या जितने भी नेचरल फिनोमेनाज हैं ठीक है वो क्या है कि बारिस के टाइम पर हम देखें हमारा क्या होता है इंदर दुनों स्कॉल होता है वो सारा क्या है physics कि जितने भी नेचरल और नेचरल फिनोमेनाज हैं वो क्या है सारे physics हैं फिजिक्स से आगे कि कि इस परकार से डेराइब किया गया क्या कि इसके स्कोप है कि वे काका पर इसको हम यूज कर सकते हैं तो दो टाइप से इसको क्या किया गया फिजिक्स को एक तो क्लासिकल उसके अंदर वर्ट के अंदर या क्लासिकल फिजिक्स और दूसरा model दो टाइप से इसको derived कर दिया गया है classical physics में भी क्या है classical physics के अगर की जितने भी हमारे पास जो भी macroscopic level के उपर domain include है जो भी phenomenon है वो तो क्या है की इसके अगर आएंगे classical ठीक है macroscopic means की किसी भी चीज़ को हम क्या करें बड़े लेवल के उपर देख थें और उसको के वन क्या कर सके की external observations उसके क्या हो वो सारी किसके अंदर आती है classical physics के अंदर microscopic कि उसके और ज़्यादा उसे और कम जो है उसके छोटे लेवल पर बिल्कुल क्या करें उस चीज़ को अबजर्ब करें वो आता हमारा modern physics में classical physics जो है लगवग उसके बाद जो फिजिक्स यूज़ हो रही है वो कौशी physics यूज़ हो रही है modern physics यूज़ हो रही है कि जिसके अंदर हम बिल्कुल microscopic level की किसी भी चीज़ के बिल्कुल स्टार से कोई भी चीज़ को क्या करते है हम study करते है after that कि क्या क्या scope है scope है कि जितने भी engineering field हो हमारी scope of physics जो भी field हम देख्ट है ठीक है किसी भी field के अंदर last time हमने study क्या था आगे हम को डिटेल से study करेंगे कि physics दूसरे subjects के साथ कैसे relate है math के साथ कैसे chemistry के साथ कैसे bio के साथ कैसे geology के साथ कैसे तो scope of physics क्या है कि बहुत भी बड़ा हो है कि इसका जो एडिया है physics का surrounding जो है वो बहुत बड़ा है कि जितनी भी nature के अंदर जो भी चीज़े है चाहिए हम किसी भी field के अंदर जाएं उसमें क्या होगा कहीना कही physics का use जरूर होगा तो scope के लिए हम बोल सकते हैं कि बहुत ही जादा जो है scope है किसी भी चीज़ में किसी भी चीज़ के लिए experimentally अगर हम देखें क्या किसी भी चीज़ को observe करके देखें readings के according या और दूसरी comparison करके देखें किसे भी चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ तो उसके अंदर क्या होगा कि कहीना कहीन पर physics का use होगा तो काफी सारे sports हैं physics के इसके अंदर आगे हम और detail में study करेंगे कि भई खाँ खाँ पर क्या चैक चैक तो